हलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चानल टेस्टी कुकिंग विस सुचिता में और आज मैं आपको अर्बी की बहुती डिफरेंट और बहुती यूनीक सी रसिपी बताने वाली हूँ और वो है हमारी कुरकुरी अर्बी फ्रायर तो चलिए देखते हैं कि ये कुरकुरी अर्बी फ्रायर हम लोग किस तरीके से बनाएंगे और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करेगा और साइड में जो बैल आइकन आता है उसको जरूर दबाएगा उसको दबाने से मेरे चानल के सारे नूटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएंगे तो चलिए कुरकुरी अर्बी फ्राय बनाना शुरू करते हैं तो उसके लिए ये मैंने अर्बी ली है तो इसको सबसे पहले हमने अच्छे से वाउश करके इसको cooker में हमने 1 सीटी आने तक इसको अच्छे से हम लोग ने boil कर लिया है It means इसको इतना boil करना है कि छिलका इसका अराम से निकल जाए अगर 1 सीटी में नहीं पकरा है तो आप 2 सीटी भी इसमें ले सकते क्योंकि यहां पर मैंने यह medium size की सारी अर्भी लिया है इसलिए हम इसके 2 parts करेंगे अगर आप जो अर्भी ले रहे हैं वह थोड़ा बड़े size की है तो उसके आप 4 parts भी कर सकते हैं तो इस तरीके से हम लोग इसको 2 parts में काट लेते हैं तो इस सारी अर्भी मैंने यहां पर काट के रख लिए हैं अब मैं बताते हूं कि इसमें हम लोग और क्या-क्या चीज यूज़ करेंगे यह अध्रग ग्रेट किया हुआ है थोड़ी सी हरी मिर्च ली है और इसमें हम लोग कुछ मसाले डालेंगे तो उसमें मैंने लिया है धनिया पाउडर, धनिया पाउडर थोड़ा सा ज्याधा quantity में लेंगे और उसके साथ ही लिया है थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सी अमचुर पाउडर और इसके साथ हम लेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और कश मेरी लाल मिर्च, तो यह हो गए हमारे मसाले, तो यह मसाले तयार हो गए और बाकी की सासारी प्रप्रेशन भी हो चुकी है, तो अब कुरकुरी अर्भी बनाना शुरू करते हैं, तो उसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम लोग डालेंगे थोड़ा सा तेल, तेल थोड़ा आप इसको हम लोग अच्छे से मिक्स करते हैं, और यहां पर हम लोग इसको मीडियम खेल है, इसको हम लोग लाइट ब्राउन होने तक इसको हम लोग इसी तरीके से पीच-पीच में चलाते रहेंगे देखे इस तरीके से हमको अर्वी को क्रिस्प करना है तो यह अर्वी अब क्रिस्प हो गई है अब इसको हम लोग निकाल लेते हैं और अब उसी कढ़ाई में हम लोग डालेंगे थोड़ा सा और टेल अजवाइण ज़रूर डालिएगा और फोड़ा सा हम लोग डालेंगे हीग और जब अजवाइन और हीग अच्छे से भुन जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे अद्रक और हरी मिर्ज अद्रक का यहां मैंने पेस्ट इसमाल नहीं किया है अद्रक को मैं थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है जब ये सारी चीज़े अपस में अच्छे से हो जाएंगे तब हम लोग जो मसाले मिलाक के रखे हैं उसको अब हम लोग इसमें डाल देते हैं और इसमें हम लोग डालेंगे थोड़ा सा पानी ताक कि जो मसाले हैं अच्छे से भून जाए जले नहीं तो अब इसको हम लोग अच्छे से चलाते हुए मसालों को अच्छे से भून लेते हैं तो अब देख रहे हैं कि सारी चीज़े अच्छे से भून गई है अब इसमें हम लोग अर्भी डाल देते हैं और इसके साथ ही अब हम लोग इसमें डालेंगे नमक, नमक हम लोग ने ना ही मसाले में डाला है, ना ही अर्भी में डाला है, तो हम लोग नमक उसी हिसाब से इसमें डालेंगे, और इसको अब हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते ह है तो है नहीं बहुत ज़्यादार अरवी की सबजी तो यह अच्छे से mmit होगी इंगे हरी मिल Gokuickiucci को से मैं निए अच्छी में tie कर दिया है और के दूँ एक तरहे से अरवी की सब्सक्राइब तो अपने घर में जरूर ट्राय करिएगा और अपने कमेंट्स मुझे कमेंट्स सेक्शन में जरूर बताएगा तफता के लिए बाई बाई और टेक केव